इंडियन कंपनी Lloyd हैवेल्स ने अपने 2023 के एयर कंडीशनर के मॉडल्स मार्केट में लॉन्च कर दिए हैं। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lloyd हैवेल्स के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner के बारे में। दोस्तों, इस मॉडल के बारे में हम आपको इस वीडियो में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे और वीडियो के अंत में हम आपको बताएँगे कि इस मॉडल को आखिर आपको किस कंडीशन में अपने लिए परचेस करना चाहिए। साथ ही आपको बताएँगे कुछ ज़रूरी इंपॉर्टेंट बातें जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के यूजफुल वीडियोस आपको हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। एक एयर कंडीशनर लेने से पहले अगर आप कंफ्यूज हैं कि आखिर आपको अपने रूम की साइज के हिसाब से कितने टन का एयर कंडीशनर लेना चाहिए, जैसे कि वन टन, 1.5 टन या फिर टू टन, रूम एटमॉस्फेयर के हिसाब से किस टेक्नोलॉजी का एयर कंडीशनर आपके लिए बेस्ट रहेगा, जैसे कि इन्वर्टर एयर कंडीशनर लें या फिर एक नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशनर लें। एक एयर कंडीशनर में स्टार रेटिंग कितनी इंपॉर्टेंट होती है और इसका इंपैक्ट आपके बिजली के बिल पर कितना आता है, तो दोस्तों इसके ऊपर हमने एक डिटेल्स में आपके लिए वीडियो बनाया हुआ है जो कि एक AC buying guide video है। आपको वो वीडियो जरूर देखना चाहिए। उस वीडियो के लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में मिल जाएगी। अब बात करते हैं Lloyd हैवेल्स के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner के बारे में, जो कि 2023 का एक लेटेस्ट मॉडल है। दोस्तों इस एयर कंडीशनर में आपको 5100 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी। इस हिसाब से दोस्तों ये एयर कंडीशनर आपको 1.45 टन का देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें इसकी इंडोर यूनिट की, तो ये आपको यहाँ पर 11.5 केजी का एक बड़ा हैवी इंडोर यूनिट देखने को मिलता है। वहीं पर दोस्तों आपको आउटडोर यूनिट इस मॉडल के अंदर 29.8 केजी का देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये air conditioner up to 180 square foot तक के लिए एक आइडियल चॉइस आपके लिए है। इस एयर कंडीशनर की दोस्तों आईसी रेटिंग की बात करें तो दोस्तों इस मॉडल में आईसी रेटिंग को अपग्रेड किया गया है और इस मॉडल में आपको 5.06 के आईसी रेटिंग देखने को मिल रही है। बी स्टार रेटिंग के न्यू पैरामीटर के हिसाब से दोस्तों ये एयर कंडीशनर आपको 5 स्टार रेटिंग का देखने को मिलता है। बात करें एनुअल पावर कंजप्शन की तो दोस्तों ये एयर कंडीशनर सालाना 780 यूनिट कंज्यूम करेगा। वहीं पर दोस्तों बात करें नॉइज लेवल की तो इस मॉडल में आपको 38 डेसिबल का नॉइज लेवल देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात यह है कि दोस्तों Lloyd हैवेल्स ने 100% कॉपर का यूज किया है इनकी कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स में। इसके अलावा दोस्तों आपको कोटिंग प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स के ऊपर, जिसमें Lloyd ने गोल्डन कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन दिया है। वहीं पे बात करें दोस्तों रेफ्रिजरेंट गैस की, तो इस मॉडल के अंदर आपको आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट गैस मिलेगी जो कि इन्वायरमेंट इको फ्रेंडली है, ग्लोबल वार्मिंग को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, ओजोन लेयर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और कूलिंग के मामले में काफी इफिशिएंट है। दोस्तों अब हम बात करेंगे इस एयर कंडीशनर में मिलने वाले फीचर्स के बारे में। Lloyd हैवेल्स के इस एयर कंडीशनर में आपको ड्यू रोटरी कंप्रेसर मिलेगा, जिसमें Lloyd हैवेल्स क्लेम करता है कि दोस्तों आपको 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर में भी आपको एक अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग देखने को मिलेगी। लेकिन अच्छी बात है कि दोस्तों इंडिया में इतना एक्सट्रीम वेदर जाता ही नहीं है, ऐसे में दोस्तों कूलिंग आपको इस एयर कंडीशनर से बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी।
इस एयर कंडीशनर में दोस्तों आपको five in one convertible cooling modes मिलेंगे, जिसमें आप एयर कंडीशनर को 40 परसेंट, सिक्सटी परसेंट, एटी परसेंट और 100 परसेंट कैपेसिटी में चला सकते हैं। वहीं पर दोस्तों आपको पांचवा मोड मिलेगा एआई मोड, यानी कि आप कह सकते हैं कि एक तरह का ऑटो मोड है जो कि आपके रूम के टेम्परेचर के हिसाब से, यानी कि जितनी कूलिंग की रिक्वायरमेंट है उतनी कूलिंग ऑटोमेटिकली मैनेज करेगा। इस एसी में दोस्तों आप एसी के वॉटेज को कम करके कम कैपेसिटी में चला सकते हैं, लेकिन एक्सपेंड नहीं कर सकते हैं। वहीं अगले फीचर की बात करें तो इस मॉडल में आपको लो गैस डिटेक्शन का फीचर देखने को मिल जाएगा। सपोज अगर आपके एसी में गैस रिलेटेड कोई इशू है, जैसे कि गैस लीकेज हो रही है, तो फिर इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पर ई फाइव का एरर शो होगा, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपके एसी में गैस रिलेटेड इशू है। इसके अलावा दोस्तों आपको क्लीन फिल्टर इंडिकेशन का यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाता है। सपोज अगर आपके इंडोर यूनिट के जो फिल्टर है वो गंदे हो गए हैं तो इसे आपको इंडिकेट करेगा कि इसे आपको क्लीन कराना चाहिए। इस मॉडल में दोस्तों आपको स्मार्ट फोर वे स्विंग का फीचर मिलेगा, जिसमें इंडोर यूनिट का जो फ्लिप कवर है वो left and right and up and down चारों ही दिशाओं में मूवमेंट करेगा, जिससे कि ठंडी हवा आपके रूम में कोने-कोने में सर्कुलेट होगी और आपको एक अच्छी कूलिंग देखने को मिलेगी। इस मॉडल के अंदर दोस्तों आपको टर्बो कूल यानी कि रैपिड कूलिंग का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसमें Lloyd हैवेल्स क्लेम करता है कि दोस्तों 45 सेकंड्स के अंदर आपको जो है वो 80 डिग्री तक टेम्परेचर यहाँ पर आपके रूम का हो जाएगा। लेकिन दोस्तों 45 सेकेंड के अंदर 18 डिग्री टेम्परेचर होना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप कह सकते हैं कि दोस्तों इस फीचर के माध्यम से आप अपनी, आप आपके जो रूम है उसको जल्दी से ठंडा कर सकते हैं। एयर फिल्ट्रेशन की बात करें तो Lloyd हैवेल्स के इस एयर कंडीशनर में आपको एंटी वायरल फिल्टर मिलेंगे, पीएम 2.5 फिल्टर मिलेगा, जो कि हवा से डस्ट पार्टिकल्स या बैक्टीरिया वायरस के जितने भी पार्टिकल्स हैं उनको ये रिमूव करेगा और आपको एक हेल्दी फ्रेश एयर यहाँ पर देखने को मिलेगी। वहीं पर इस मॉडल के अंदर दोस्तों आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस एयर कंडीशनर में आपको इंस्टॉलेशन चेक का प्रीमियम फीचर भी देखने को मिलेगा। जब कभी दोस्तों इस एयर कंडीशनर को टेक्नीशियन आपके घर पर इंस्टॉल करने आएगा तो दोस्तों प्रॉपर जब कभी भी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद उसको एक प्रोग्राम रन करना होगा। उस प्रोग्राम के दौरान दोस्तों 15 टेस्ट करेगा एयर कंडीशनर और उसके बाद मैजिक डिस्प्ले पर दोस्तों गो सिंबल अगर विजिबल होता है तो ही दोस्तों आपका इंस्टॉलेशन प्रॉपर माना जाएगा। यानी कि दोस्तों अगर इंस्टॉलेशन प्रॉपर हो रहा है और ये फीचर आपको इस एयर कंडीशनर में मिल रहा है, एक बार दोस्तों किसी भी एसी का प्रॉपर इंस्टॉलेशन हो जाता है और उसमें कोई दिक्कत नहीं रहती तो आपको सालों साल सर्विसेज बहुत बेहतर देखने को मिलती है। तो ये एक बहुत ही उपयोगी और शानदार फीचर आपको Lloyd हैवेल्स के इस एसी में देखने को मिल रहा है। Lloyd के इस एयर कंडीशनर में दोस्तों आपको इनबिल्ट स्टेबलाइजर भी देखने को मिलता है, जिसकी वोल्टेज रेंज आपको 140 वोल्ट से लेकर 280 वोल्ट्स तक देखने को मिलेगी। इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आपके एरिया में 140 वोल्ट्स तक पावर जाता है या मैक्सिमम 280 वोल्ट्स तक पावर जाता है और इसी बीच में रहता है तो फिर आपको स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों पावर कितना डाउन जा रहा है या कितना अप हो रहा है इसका आप एग्जैक्ट अंदाजा कभी भी नहीं लगा सकते।
इसलिए दोस्तों आपको एक इंडिविजुअल स्टेबलाइजर एसी के साथ जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि एक इंडिविजुअल स्टेबलाइजर में दोस्तों बहुत से सेफ्टी फीचर होते हैं जो कि पावर फ्लक्चुएशन से आपके एसी को सेफ रखते हैं। स्टेबलाइजर आपको कौन सा लेना चाहिए इसके ऊपर भी हमने आपके लिए एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। उस वीडियो की लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने लिए एक बेस्ट स्टेबलाइजर चूज कर सकते हैं। बात करें वारंटी की तो दोस्तों Lloyd हैवेल्स के इस मॉडल पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी और पाँच साल की पीसीबी पर वारंटी मिलेगी और दस साल की कंप्रेसर पर वारंटी मिलेगी। दोस्तों पीसीबी पर वारंटी आपको मिल रही है या नहीं मिल रही है, इसकी क्लैरिटी के लिए आप Lloyd हैवेल्स की वेबसाइट पर जरूर विजिट करें, वहां पर आपको इसके रिलेटेड कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। लेकिन हो सकता है कि जो प्रोडक्ट लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं वहां पर आपको ये वारंटी के टर्म्स नहीं देखने को मिले, इसलिए आप Lloyd हैवेल्स की वेबसाइट को जरूर विजिट करें। और अगर आपको कुछ डाउट रहता है तो बिफोर बाइंग Lloyd हैवेल्स की कस्टमर केयर पर कॉल करके भी आप वारंटी टर्म्स को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। बात करें दोस्तों इस प्रोडक्ट की प्राइस की, तो फिलहाल इस प्रोडक्ट की करंट प्राइस है अड़तीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और प्राइस जो मैंने आपको बताई है वीडियो बनाते समय की प्राइस है। लेटेस्ट प्राइस एंड फीचर के लिए आप बेस्ट बाय लिंक को जरूर चेक कीजिएगा। बेस्ट बाय लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दोस्तों हम बहुत ही मेहनत और रिसर्च करके आपके लिए वीडियो प्रिपेयर करता है ताकि आपको हेल्प हो एक बेस्ट प्रोडक्ट को अपने लिए चूज करने में। दोस्तों अगर आप अपने लिए कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन परचेस करने के लिए सोच रहे हैं तो दोस्तों हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें, क्योंकि दोस्तों आपके प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से परचेस करेंगे तो हमारे चैनल की काफ़ी हेल्प हो जाएगी। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारी एफिलिएट लिंक से ही परचेस कीजिएगा। अब बात करते हैं कि Lloyd हैवेल्स के इस 1.5 ton 5 star inverter air conditioner को आपको किस कंडीशन में अपने लिए परचेस करना चाहिए। लेकिन पहले दोस्तों इसकी खामियां यानी कि नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों Lloyd को जब हैवेल्स ने टेक ओवर किया उसके बाद सर्विसेज काफ़ी इंप्रूव ज़रूर हुई है, लेकिन दोस्तों उतनी ज़्यादा भी इंप्रूव नहीं हुई है जो कि एक ब्रांड की होना चाहिए। अभी भी दोस्तों Lloyd हैवेल्स की जो सर्विस सेंटर कनेक्टिविटी है यानी कि सर्विस सेंटर अवेलेबिलिटी है वो हर एक एरिया में नहीं है, खासकर गांव वाले इलाके या रूरल एरिया अभी भी वहां पर आपको उनके कस्टमर सर्विस सेंटर जो है वो नहीं देखने को मिलेंगे। तो एक बहुत बड़ी कमी जो है वो Lloyd हैवेल्स के एयर कंडीशनर की आपको देखने को मिलती है। वहीं पर बात करें दोस्तों खरीदने की वजह, तो खरीदने की वजह काफ़ी सारी है। सबसे पहली वजह तो दोस्तों ये है कि इनके जो एयर कंडीशनर है वो आपको बजट फ्रेंडली देखने को मिलता है। इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट पे आपको काफ़ी हैवी देखने को मिलेंगे। कूलिंग कैपेसिटी बहुत बढ़िया है, यानी कि कूलिंग के मामले में भी एयर कंडीशनर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा दोस्तों इंस्टॉलेशन जैसा चेक जैसा उपयोगी फीचर भी आपको इन एसीज के अंदर देखने को मिल रहा है। एयर फिल्ट्रेशन बहुत कमाल का है, जहां पर आपको एंटी वायरल फिल्टर और डस्ट फिल्टर भी देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ दोस्तों आपको इनसाइड स्टेबलाइजर का भी सपोर्ट इन एसीज के अंदर देखने को मिलता है। तो ये सारे पॉजिटिव पॉइंट्स हैं इन एसीज को अपने लिए परचेस करने का। लेकिन बिफोर बाइंग आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि आपको इनके सर्विस सेंटर के बारे में पहले ही पता कर लेना है। सर्विस सेंटर आपके नजदीक होना बहुत जरूरी है, क्योंकि दोस्तों आफ्टर सेल सर्विसेज में सर्विस सेंटर का बहुत बड़ा रोल होता है और कोई भी ब्रांड दोस्तों 100% परफेक्ट नहीं होता। तो सपोर्ट के लिए कस्टमर सर्विस का आपके पास में, यानी कि सर्विस सेंटर का आपके पास में होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा दोस्तों आप किसी भी ब्रांड का एयर कंडीशनर ले रहे हो, चाहे डाइकिन ले रहे हो, एलजी ले रहे हो या फिर Lloyd हैवेल्स ले रहे हो, दोस्तों इंस्टॉल आपको उन ब्रांड से ही कराना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप थर्ड पार्टी से जो है वो एसी को इंस्टॉल करा लेते हैं तो बहुत सी कंपनियां जो है वो आपकी वारंटी वॉइड कर देती है। तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखें, कुछ पैसे बचाने के चक्कर में ऐसा बिल्कुल ना करें कि आप थर्ड पार्टी से इंस्टॉल करा लें। दोस्तों उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई इस वीडियो में इंफॉर्मेशन ज़रूर हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपके कोई सवाल हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।